CA तो नाम तो आपने सुना ही होगा, CA यानी चार्टेड अकाउंटेंट। अब CA बनने का एम भी होगा बहुत से बच्चों का, लेकिन बच्चों को इन डेप्थ नॉलेज नहीं पता होगी CA Course के बारे में, जो कि हमें करना पड़ता है CA बनने के लिए, राइट right? उन्हें ये नहीं पता होगा कि कौन से स्ट्रीम के बच्चे एलिजिबल हैं CA Course करने के लिए। अगर उन्होंने मैथ्स नहीं ली है तो क्या वो CA Course को ऑप्ट कर सकते हैं, कॉस्ट क्या रहेगी CA Course को ऑप्ट करने की, CA का मेन एक्टिविटी क्या होती है, एंड मैनी मोर। जय Shri Shyam everyone, welcome to class 12 grooming education. आज इस video में मैं आप लोगों को अवेयर करने आई हूं about A to Z details of CA course. Yes, A to Z details of CA course. So video के एंड में बने रहें, आपके जो भी पॉसिबल क्वेरीज हैं इस कोर्स से रिलेटेड वो पूरी आपकी आज सोल्यूशन आपको मिलने वाला है, तो प्लीज इस video को एंड तक देखें। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं बच्चे full form of CA course. CA course, CA is chartered accountant. Okay, आगे बात करेंगे बेटा, फुल फॉर्म तो CA Course की है चार्टेड अकाउंटेंट, और जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि CA का कोर्स करना पड़ता है अगर आप CA बनना चाहते हैं, चार्टेड अकाउंटेंट बनना चाहते हैं। चार्टेड अकाउंटेंट बेसिकली क्या है बेटा, चार्टेड अकाउंटेंट होता है एक डेजिग्नेशन, ठीक है, डेजिग्नेशन मतलब एक पोस्ट का नेम जो किसने दिया है, ICAI ने। ICAI मतलब institute of chartered accountants of India. CA का course institute of chartered accountants of India ही कराता है, और फिर जो बच्चा CA का कोर्स कंप्लीट कर लेता है उसके बाद वो उसे क्या पोस्ट दे देता है, डेजिग्नेशन दे देता है बेटा चार्टेड अकाउंटेंट की, ठीक है। चार्टेड अकाउंटेंट की मैम कोर एक्टिविटी क्या होती है, मतलब अगर हम चार्टेड अकाउंटेंट बन गए तो हमें क्या एक्टिविटी हैंडल करने को मिलेगी पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशंस में। तो बेटा आप ऑर्गेनाइजेशन का बेसिकली टैक्सेशन स्ट्रक्चर देखोगे, मतलब ऑर्गेनाइजेशन का टैक्स कैसे बच सकता है। लोग भी होते हैं जिनके ऊपर पर्सनल टैक्स वगैरह लगाया जाता है, इनकम टैक्स यानी कि लगता है, तो वो इनकम टैक्स को कम कैसे किया जाए, कैसे डिडक्शंस ली जाए कि टैक्स कम से कम पे करना हो, मतलब टैक्सेशन को मैनेज करना। और क्या होता है बेटा, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, जैसे कि हमें पता है कि हर कंपनी के लिए कंपलसरी है कि वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाए, है ना, तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की ऑडिटिंग भी कंपलसरी हो जाती है। ऑडिटिंग मतलब इंस्पेक्शन कराना, तो ऑडिटिंग भी मेन कोर एक्टिविटी में काउंट होता है CA का। मेन तो बेटा ऑडिटिंग ही करना होता है इसको। ऑडिटिंग का मतलब होता है इंस्पेक्ट करना financial statements of the companies. Financial statements यानी कि trading account, PNL account and balance sheet, जो भी कंपनीज बनाती हैं CA उनको क्या करता है, ऑडिट करता है, ठीक है, उनको इंस्पेक्ट इंस्पेक्ट करता है कि वो करेक्ट है या नहीं है। अब आगे बात करेंगे बेटा एलिजिबिलिटी फॉर CA Course, ठीक है, CA Course के लिए एलिजिबिलिटी कैसे है। देखो बच्चे, CA Course आप दो तरीके से कर सकते हो। एक तो आपके क्लास ट्वेल्थ के बाद, Class 12th के बाद आपको CA का एक एंट्रेंस एग्जाम होता है CA Foundation के नेम से, वो क्लियर करना पड़ता है, CA Foundation. और यहाँ पर एक रिक्वायरमेंट भी होती है कि आप एटलीस्ट क्लास 12th में पास होने चाहिए हो, मतलब 33% आपके मार्क्स होने चाहिए। दूसरा है बेटा direct admission scheme. Direct admission scheme, direct admission scheme में क्या है, अगर आपने बैचलर्स कर रखी है, बैचलर्स डिग्री कर रखी है, अगर आपने मान लो आपने बीकॉम ऑनर्स कर रखी है या आपने बीकॉम कर रखी है, ठीक है, तो उस बैचलर्स डिग्री में आपके कम से कम मार्क्स 55% होने चाहिए, तो आपको डायरेक्ट एडमिशन मिल जाएगा, मतलब आपको CA का एंट्रेंस नहीं देना पड़ेगा, मतलब CA Foundation का एग्जाम आपको क्लियर नहीं करना पड़ेगा और आपको डायरेक्ट एडमिशन मिल जाएगा CA Course के अंडर। ओके, तो ये हमारा डायरेक्ट एडमिशन स्कीम है। But I would recommend you कि अगर आपको बेटा CA बनना ही है तो आप बच्चे क्लास 12th के बाद ही CA Course में अवेल कर लो, ठीक है, क्योंकि बात बात वहां पे एज की आ जाती है। लेट सपोज आपने क्लास 12th पास आउट करी 17 इयर्स के जब आप थे, राइट, राउंड ऑफ बेटा four to five year, four point five to six years लग जाते हैं आपको CA की डिग्री अटेन करने में। तो लेट सपोज अगर हम माने कि 6 इयर्स भी लग गए, तो यहाँ पर आप 23 इयर्स में ही CA बन गए, राइट। लेकिन जब आपने क्लास, अ, बैचलर्स के बाद आपने अपना CA के कोर्स में एडमिशन लिया, तो यानी कि आपने 20 इयर्स में अपनी बैचलर्स कंप्लीट करी और उसके बाद 6 इयर्स आपको कोर्स करने में लगे, है ना, तो 26 इयर्स में आप CA बनोगे। और इतना बच्चे आपको भी पता होगा, CA बनते ही आपको रेप्यूटेड जॉब नहीं मिलती, पहले स्टार्टिंग में तो थोड़ा बहुत स्ट्रगल पीरियड आपको देखना ही पड़ता है अपने आप को वेल स्टैंड करने के लिए। तो आप यहाँ पे 2 टू 3 इयर्स तो अपने आप को वेल स्टैंड करने के लिए लगा दो, मतलब राउंड ऑफ 29 टू 30 इयर्स में आपका करियर सेट होगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा, है ना। और यहाँ पर 23 इयर्स तक आपने अपना CA का कोर्स किया, 2-3 साल की अगर स्ट्रगल भी है तो उसके बाद आपने अपने आप को 25 या 26 इयर्स तक वेल स्टैंड कर लिया। तो आई वुड रिकमेंड यू कि अगर आपका CA करने का मन है ही है, पूरा ठान चुके हो कि आपने CA बनना है, तो आप CA का कोर्स बिल्कुल क्लास 12th के बाद ही ऑप्ट कर लो। अब आगे बात करते हैं बेटा बच्चों के जो क्वेश्चंस रहते हैं। Students from which stream eligible for CA course, students कौन से स्ट्रीम के हों तो वो एलिजिबल होते हैं CA Course के लिए। तो बेटा यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगी कि ऑल स्ट्रीम्स, चाहे कोई स्टूडेंट ह्यूमैनिटी स्ट्रीम का है या कॉमर्स स्ट्रीम का है या साइंस स्ट्रीम का है, कोई भी बच्चा किसी भी स्ट्रीम से हो वो CA का कोर्स ऑप्ट कर सकता है, ठीक है। बस वही है, eligibility criteria पूरा होना चाहिए कि जैसे क्लास ट्वेल्थ के बाद अगर लेना है तो 33% होने चाहिए और CA Foundation का एग्जाम आपको क्लियर करना होगा। और दूसरी तरफ अगर आप ग्रेजुएशन के बाद जाते हैं तो उस टाइम पे आपका CA Foundation एग्जाम्प्ट हो जाता है, आपको डायरेक्ट एंट्री मिल जाती है CA Course के लिए। नेक्स्ट बेटा, लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक और चीज रेकमेंड करूंगी कि अगर आपका मन है CA ही करना है तो आप बेटा कॉमर्स स्ट्रीम ही लो, क्योंकि कॉमर्स स्ट्रीम के ही सब्जेक्ट्स हैं जो CA Course में कराए जाते हैं। अकाउंटेंसी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, है ना। तो आप स्टार्टिंग से जब आपका एक माइंड मैप बना हुआ है कि मुझे बाद में क्या करना है, CA ही करना है, तो गो फॉर कॉमर्स स्ट्रीम, क्योंकि कॉमर्स स्ट्रीम के सब्जेक्ट्स ही आपको CA में पढ़ाए जाते हैं, तो आपका बेस ऑलरेडी बहुत अच्छा बना हुआ होगा। Next, are non maths students can take admission in CA? क्या वो बच्चे जिन्होंने क्लास ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं किया है, क्या वो एडमिशन ले सकते हैं CA Course में? तो यस बेटा, आप ले सकते हैं, बिल्कुल आपका एडमिशन हो सकता है CA Course में, बस जो eligibility criteria मैंने आपको बताया वो पूरा करना है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम बस कहाँ पर आने वाली है, CA Foundation जो मैंने आपको बताया कि एंट्रेंस टेस्ट है, उसमें बेटा एक मैथ्स और स्टैट्स का पेपर होता है, ठीक है। उसके लिए थोड़ी सी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, अच्छी जगह से कोचिंग ले लेना और आगे आराम से इस एग्जाम को भी पास कर जाओगे। तो टेंशन नहीं लेनी, अगर आपने CA करना है लेकिन मैथ्स नहीं लिया है तो टेंशन नहीं लेनी, it's okay, just focus इस पेपर पे ज्यादा करना, ठीक है। Next, difficulty level of the course. देखो यूट्यूब पे ना बहुत सी वीडियोस हैं, क्लास टेंथ कर ली तो CA तो आराम से कर लोगे, क्लास ट्वेल्थ कर ली तो CA तो आराम से कर लोगे। बिल्कुल मत जाना बेटा इन वीडियो की लाइंस पे। CA करना है तो CA एक लेबोरियस कोर्स है, CA एक लेबोरियस कोर्स है, मतलब CA में बेटा आपको एफर्ट्स तो डालने ही पड़ेंगे, आपको कॉन्सेप्ट क्लैरिटी करनी है, यहाँ पे सिर्फ ये नहीं है समझा और लर्न कर लिया, वो चीज़ नहीं है, डीपली नॉलेज लेनी पड़ेगी हर चीज़ की, कॉन्सेप्ट्स को बार बार रिवाइज करना पड़ेगा, ठीक है। तो CA करने में बेटा एफर्ट्स तो चाहिए, बट इतना भी ध्यान रखना कि अगर आपने ठान लिया है कि आपको CA करना है तो बेटा इम्पॉसिबल कोई चीज़ नहीं होती है ना। अगर हमने अपने माइंड को सेट कर लिया है कि CA तो करना ही है तो आप बहुत अच्छे से एफर्ट्स भी डाल लोगे। बस माइंड सेट होना बहुत ज़रूरी है आपका, पॉजिटिव माइंड सेट के साथ आगे चलना, एफर्ट्स अपने आप आ जाएंगे, ठीक है, और CA का कोर्स भी बहुत इजीली कर लोगे। सो यस, ये मत सोच के चलना कि इजी कोर्स है, इजी नहीं है बेटा, बहुत हटके जाने वाले हो आगे, करियर बहुत अच्छा बनने वाला है, तो डेफिनेटली आज कुछ एफर्ट्स डालोगे तभी करियर अच्छा बनेगा।
है ना। तो इसीलिए जब आप कुछ अलग हटके कोर्स ले रहे हो तो बेटा हटके एफर्ट्स भी होंगे, डेफिनेटली एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे तभी सीए कर पाओगे, अदरवाइज नहीं कर पाओगे। नेक्स्ट बेटा stages in CA Course. तो stages की अगर बात करें तो हम यहाँ पे बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ के बाद जो बच्चे सीए के लिए जाते हैं, और यहाँ पर बात करेंगे जो आफ्टर ग्रेजुएशन जा रहे हैं। जो बेटा आफ्टर क्लास ट्वेल्थ जाते हैं तो उनके लिए थ्री stages होते हैं। एक तो CA Foundation, जो कि मैंने आपको बताया एक एंट्रेंस टेस्ट है, ठीक है, सीए के एग्जाम में ये एक एंट्रेंस टेस्ट है जो आपको क्लियर करना होता है to get the admission in CA course. Next बेटा सीए इंटर, सीए इंटरमीडिएट बोलते हैं इसको। सीए इंटर के दो ग्रुप्स होते हैं, ग्रुप वन एंड ग्रुप टू। चाहो तो इन दोनों के एग्जाम एक साथ भी दे सकते हैं और चाहो तो अलग-अलग भी दे सकते हैं। नेक्स्ट उसके बाद होता है बेटा सीए फाइनल। अगेन इसके भी दो ही ग्रुप्स होते हैं, ग्रुप वन एंड ग्रुप टू। यहाँ पे भी ऑप्शंस होते हैं, आपको दोनों ग्रुप्स के भी ये, अ, एग्जाम एक साथ दे सकते हो अगर चाहते हो, अदरवाइज सेपरेटली भी दे सकते हो, ठीक है। तो ये तीन stages रहेंगी अगर कोई बच्चा क्लास ट्वेल्थ के बाद सीए का कोर्स ऑप्ट करना चाहता है। अब बात करेंगे बेटा ग्रेजुएशन के बाद, तो जैसे कि मैंने आपको बताया CA Foundation देने की नीड नहीं पड़ती ग्रेजुएशन के बाद, तो मतलब सिर्फ दो स्टे-, stages हैं आफ्टर ग्रेजुएशन, एक तो सीए इंटर, दूसरा सीए फाइनल, और दोनों के दो दो ग्रुप्स, ठीक है। CA Course में बेटा आर्टिकलशिप भी होती है। आर्टिकलशिप मतलब आपको प्रॉपर प्रैक्टिकल ट्रेनिंग भी दी जाती है, आपको कंपनीज में भेजा जाता है और वहाँ पर आपको ऑडिटिंग की नॉलेज और जिस भी कंपनी में आप गए हो उसकी जो कोर एक्टिविटी है उसकी नॉलेज आपको प्रोवाइड की जाती है। तो वहाँ पर आप देख सकते हो कि एक कंपनी का एनवायरनमेंट कैसा होता है, कंपनी में कैसे आपको काम करना है, और काम अच्छे से तभी कोई सीखता है जब उसे प्रैक्टिकल नॉलेज दी जाती है। तो यहाँ सीए के अंडर थ्री इयर्स की आर्टिकलशिप भी होती है जिसमें आपको प्रोफेशनल ट्रेनिंग भी दी जाती है। ओके, नेक्स्ट बेटा duration of CA Course. तो duration की अगर हम बात करें CA Course की, तो अगर बेटा आपने सारी चीजें फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर कर ली, अगर सारे ही पेपर्स फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर हो गए, आपका CA Foundation, CA inter, CA final के दोनों ग्रुप्स, ठीक है, तो आप 4.5 इयर्स में सीए कर जाओगे, ठीक है। लेकिन अगर फर्स्ट अटेम्प्ट में नहीं हुए तो 4.5 इयर्स टू सिक्स और सेवन ईयर्स लग सकते हैं बेटा सीए का कोर्स करने में, ठीक है। सो, हमें यहाँ पे पेशेंस भी बहुत रखना पड़ता है, क्योंकि मैंने बहुत देखा है जो बच्चे सीए कर रहे होते हैं टू मार्क्स से भी अगर रह गए तो वो तो बेटा रह ही गए ना, अब दोबारा वो पेपर देना पड़ेगा, राइट। तो पेशेंस नहीं लूज करना है, patience is the key to success. Patience को बिल्कुल अपने साथ लेते हुए चलना है। अगर बेटा रह भी गए किसी पेपर में तो पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ जाना नेक्स्ट टाइम अटेम्प्ट देने के लिए। Next, how to take admission in CA. CA course में एडमिशन कैसे लें? तो बेटा CA Course में एडमिशन लेने के लिए ना आपको किसी कॉलेज में एडमिशन नहीं लेना होता, आपको आईसीएआई यानी कि जो इसकी कंडक्टिंग बॉडी है, institute of chartered accountants of India, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कराना होता है। इनकी वेबसाइट पर ऑनलाइन फॉर्म आपको मिल जाएगा, वो आपको फिल करना होता है और फिल करने के बाद उसी में डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड होते हैं, फीस आप देते हो और वहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है। तो सिंपल जो CA Course करवा रही है वो है institute of chartered accountants of India. आपने इसी के साथ रजिस्ट्रेशन कराना है, यही आपको स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड करेगी। Okay, next, average salary of CA. Ma'am जब हम सीए बन जाएंगे तो हमारी सैलरी क्या होगी? बेटा अगर मैं बिगिनर की बात करूं तो एक एवरेज सैलरी होगी आपकी फाइव टू एट लैक्स का पैकेज, मतलब पर एनम फाइव टू एट लैक्स, ठीक है। हो सकता है किसी की ज़्यादा हो टेन लैक्स ट्वेल्व लैक्स, हो सकता है किसी की कम भी हो फोर लैक्स थ्री लैक्स। ये एक एवरेज की मैं बात कर रही हूँ, फाइव टू एट लैक्स का पैकेज जाता है। आपकी कैंपस रिक्रूटमेंट होती है आईसीएआई में, कैंपस रिक्रूटमेंट, कैंपस रिक्रूटमेंट तो पता ही होगा ना बेटा। आईसीएआई में मतलब बहुत सी कंपनीज आती हैं जो सीएस को हायर करती हैं, ठीक है। तो अगर आपकी वहां पे कैंपस रिक्रूटमेंट हो गई तो बहुत ही अच्छी बात है, आपको खुद जॉब सर्च करने के लिए बाहर नहीं जाना पड़ा, कैंपस रिक्रूटमेंट ही हो गई आपकी। आपका कोर्स अभी कई बार कंप्लीट भी नहीं होना होता, अबाउट टू कंप्लीट होता है और कंपनी आपको हायर कर लेती है कि आप एग्जाम देने के बाद फाइनल एग्जाम जब हो जाए तो हमारे पास आ जाना। तो कितनी अच्छी मतलब ये अपॉर्चुनिटी आईसीएआई ने प्रोवाइड कर रखी है, that is campus recruitment. Next, cost of entire course. अब बेटा कॉस्ट की अगर हम बात करें तो अगर मैं CA Foundation की फीस बताऊं तो CA Foundation की फीस है नाइन थाउजेंड के around. CA inter both groups की बताऊं तो round off eighteen thousand to twenty thousand, round off की बात कर रही हूँ बेटा मैं। सीए फाइनल ट्वेंटी टू थाउजेंड के अराउंड, मतलब फिफ्टी थाउजेंड से लेके फिफ्टी फाइव थाउजेंड के बीच में आपकी CA कंप्लीट हो जाती है। साथ में हाँ एग्जामिनेशन फीस वगैरह लगा लो बेटा, एग्जामिनेशन फी फिफ्टीन थाउजेंड टू ट्वेंटी थाउजेंड, तो मतलब राउंड ऑफ मोटा मोटा आपको सेवेंटी थाउजेंड से लेकर एट्टी थाउजेंड रुपीज़ चाहिए आपको CA कंप्लीट करने के लिए। हाँ प्राइवेट ट्यूशंस लेते हो वो अलग बात है, ये आईसीएआई की मैंने आपको कॉस्टिंग बताई है राउंड ऑफ। तो this is a cost of entire course. Can I pursue bachelors with CA course? क्या मैं bachelor degree with CA course कर सकती हूँ? यस बेटा, डेफिनेटली आप कर सकते हो और करना भी चाहिए, क्योंकि CA बहुत से स्टूडेंट्स नहीं कर पाते हैं, तो उनके पास एक लाइन तो खुली होती है कि चलो उन्होंने बैचलर्स तो कर रखी है, अब बैचलर के बेसिस पे भी वो अपना करियर परस्यू कर सकते हैं, राइट। तो बैचलर डिग्री तो करनी चाहिए विद CA Course, तो आप परस्यू कर सकते हैं। तो आई होप गाइज आपके जितने भी क्वेश्चंस हैं CA से रिलेटेड, CA Course से रिलेटेड, आपको आंसर्स मिल गए होंगे। हमारी इस वीडियो को शेयर करें विद योर फ्रेंड्स ऑल्सो जो CA Course के बारे में इंफॉर्मेशन जानना चाहते हैं और जिनका ड्रीम है CA बनना। आई होप आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एक बात और कहना चाहूँगी, अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हमारी जो टीम है वो आपको as soon as possible reply करेगी। तो मिलते हैं बेटा नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, जय श्री श्याम।